नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारा यूट्यूब चैनल Padhley India में। तो आज हम बात करेंगे जो LDC की भर्ती कोर्ट में गई है उसके बारे में, और उससे दूसरी भर्तियां जो है rsmssb board की उस पर क्या असर पड़ेगा। जैसे अभी NTT की भर्ती है, Agriculture Supervisor की भर्ती है, stenographer की भर्ती है, और भी बहुत सारी है, Librarian की है, उन पे इसका क्या असर पड़ेगा। तो मैटर क्या हुआ पहले वो समझ लीजिए आप। तो दोस्तों मैटर ये रहा है कि जो अभी LDC का रिजल्ट आया था 7 मार्च को, उसमें एक अलग से आरक्षण दिया गया है MBC का, तो ये अपनी राजस्थान सरकार ने दिया था। और एक और जो आरक्षण है EWS, economically weaker section, मतलब जो आर्थिक रूप से कमज़ोर, आपको पता होगा 10% जो आरक्षण दिया गया है मोदी सरकार द्वारा उसका। तो ये MBC का जो आरक्षण है ये भी अभी इसी साल दिया गया है राजस्थान सरकार द्वारा, और EWS का है वो भी इसी साल दिया गया है मोदी सरकार द्वारा। तो चेतन शर्मा है, उन्होंने हाई कोर्ट में फर्स्ट बेंच में रीट लगाई है कि ये दोनों जो अगर आरक्षण एक ही समय के अंदर दिए गए हैं तो रिजल्ट के अंदर MBS तो कैटेगरी आ गई है, लेकिन EWS आरक्षण नहीं दिया गया है, तो इसके लिए ये सही नहीं है ऐसा कि मतलब आरक्षण या तो दोनों को मिलना चाहिए या दोनों को नहीं मिलना चाहिए, इसके लिए उन्होंने ये लगाया है। तो अब इससे दूसरी भर्तियों पे क्या असर होगा वो देख लेते हैं अपन।
तो सबसे पहले बात करते हैं अपन NTT टीचर की vacancy के बारे में। तो इसका आज ही का ये है कि एक मीटिंग हुई थी अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड में विभिन्न परीक्षाओं के परिणाम के लिए, जैसा कि जिनकी जिनकी आंसर की आई थी अभी थोड़े दिनों पहले, जैसे NTT की है, Agriculture Supervisor की है और एक आंगनबाड़ी वाले सुपरवाइज़र की है, उसमें उनकी एक लिए मीटिंग बुलाई गई थी जिसमें बोर्ड सदस्य रामप्रसाद बिश्नोई भी उपस्थित थे, जिनसे हमें सूचना मिली कि आर्थिक आधार पर आरक्षण के लिए सरकार से एक सप्ताह से गाइडलाइन मांगी गई है। एक सप्ताह के अंदर अंदर गाइडलाइन मांगी गई है कि EWS आरक्षण सभी भर्तियों में लागू करना है या नहीं है, मतलब जो पहले vacancy निकली थी EWS आरक्षण लागू होने के पहले उनमें भी लगाना है या जो बाद में आई है उनमें ही लगाना है, ताकि LDC भर्ती की तरह अन्य भर्तियों को कोर्ट की शरण में न जाना पड़े। और सरकार से ये भी अपील की गई है सरकार से कि इनकी जो ये <clears throat> guideline है वो ज़्यादा समय न लगाए दिन को देने के लिए, और ये है उसके बारे में। अब अपन बात करते हैं अगले exam की, stenographer की, कि उन पे जिनका मतलब अभी तक exam ही नहीं हुआ उन पे क्या असर पड़ेगा इसका EWS का। तो अब अपन बात कर लेते हैं stenographer exam की। तो stenographer exam का अभी दो दिन पहले ही नोटिस आया है कि लोकसभा चुनाव को मद्देनजर रखते हुए अभी तक किसी भी exam की डेट है जो फिक्स नहीं की गई है।
तो stenographer वाले विद्यार्थियों से मेरा निवेदन है कि वो अभी अपने स्किल टेस्ट की जो तैयारी है वो करते रहें। इसमें सौ वर्ड प्रति मिनट की स्पीड आपसे मांगी गई है, तो आप उसकी तैयारी करते रहिए। और अगर आपकी इसकी तैयारी हो गई है तो आप इसमें राजस्थान वाली की vacancy की अभी तैयारी नहीं करके आप जो आरआरबी में निकली हुई है stenographer की आप उसकी कर सकते हैं, या फिर आप जो ईएसआईसी में आ रखी है उसकी भी कर सकते हैं तैयारी। तो यही बस मेरा निवेदन था। आप भी अपने कमेंट करके बताइए कि आरक्षण के मामले में आपका क्या सोचना है कि लागू करना चाहिए नहीं करना चाहिए। ईडब्ल्यूएस का अगर करना चाहिए तो दोनों को एक साथ करना चाहिए और नहीं करना चाहिए दोनों को नहीं करना चाहिए। ज़रूर से आपके कमेंट्स बताइएगा। और अगर आपको इसके जो भी अपडेट आएंगे हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बता देंगे, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए ताकि सभी को ये जानकारी मिल पाए। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।